तो है कर्म दूसरा है यो कर्म शब्द क्रीधातु तो संस्कृत में क्रीधातु एक उससे बना है तो कर्म का मूल आशे है क्रिया अब हम क्रिया शीर होते हैं तो हम कोई कर्म कर रहे होते हैं और यह क्रिया शारीरिक तल पर भी होती है मांसिक तल पर भी होती है जब हम शरीर से कुछ कारे कर रहे होते हैं तो भी कर्म चल लहा होता है और जब मांसिक तल पर कोई विचार या भावना कोई याद आपको आ रही होती है तो वह अभी एक कर्म होता है यानि कि अगर आप घर में बैठे हुए या यहां क्लासरूम में बैठे हुए आपको कहीं की याद आ रही है तो आप दो तलूम पर अलग-अलग कर्म कर रहे हैं एक तो यहां पर सुन रहे हैं लिख पड़ रहे हैं और दूसरे तल पर आप मन ही मन कहीं और कुछ कर्म कर रहे हैं और वह कर्म यहां के कर्म से सम्मंदित नहीं और जब ऐस सिस्तिती होती है तो सवाविक है कि आपका ध अध्यान बटा हुआ होता है आपका ध्यान पूरी तरह से किसी एक कर्म पर नहीं होता है आपके मन में प्रेम, करुणा, दया, तमाम तरह के जो भाव हैं बहुत सारे जो विचार हैं समस्या समाधान के निर्णे लेने के किसी ने कुछ कहा है उसको याद करने के वे सारे भी कर्म ही तो मुख्य बात यहा है कि कर्म विविद रूपों में होता है कर्म शारिरिक तल पर भी होता है और कर्म वैचारिक तल पर भावनात्मक तल पर भी होता है मन और शरीर इन दोनों तलों पर हम कर्म करते हैं यह बड़ी महत्वपूर्ण बात है कर्म को समझना कि किसको हम कर्म कह रहे हैं अगली जो मुख्य बात है कर्म की संदर्म में हुआ यह है कि हर एक कर्म एक तरह का प्रभाव उत्पन करता है क्या उत्पन करता है एक तरह का प्रभाव उत्पन करता है या प्रभाव किस रूप में होता है या प्रभाव एक तरह के संसकार के रूप में होता है या जैसे माली जी आज आप प्लासरोम में आए बैठे और आपने लेक्चर सुना आपने कुछ लिखा तो इस कर्म का एक प्रभाव आपके मन पर होगा आपकी चित्थ पर एक प्रभाव होगा तो चित्थ पर प्रभाव एक संसकार के रूप में होता है तो उस कर्म को करने की आगे भी संभावना बनती जब क्योंकि कि वहाँ आदत बन जाता है जब कोई कर्म किसी कर्म से हम सुख लेते हैं है ना तो वहाँ एक आदत के रूप में परिणत होने लगता है जब कोई कर्म हम सुख के लिए करते हैं आसकती के भाव से करते हैं तो एक तो बात यह है कि कर्म संसकार उत्पन करता है कोई भी कर्म आप कीजिए तो संसकार उत्पन होता है पढ़ने का कर्म कीजिए लिखने का कर्म कीजिए बात करने का कर्म कीजिए लोगं की सेवा करने का कर्म कीजिए अब इसमें एक जो मुख्य बात है कि अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में खुशियों के फूल खेले तो आप अच्छे कर्म करें तो अच्छी आलतें बनेंगी अच्छी आत्तें बनेंगी तो आपके अच्छे संसकार होंगे और अच्छे संसकार होने का मतलब उससे सकार अत्मस्ता जुड़ी होई होती है अच्छी भावनाएं जुड़ी होई होती है प्रेम, करुना, दया, आदि भावनाएं जुड़ी होती है तो आपको सुखान होती होती है एक तो बात यहाँ, अगली बात यह है, कि हर एक कर्म आगे अन्य ऐसे कर्मों की होने की संभावना को बढ़ाता है, तो कर्म एक स्रिंखला, कर्म की एक स्रिंखला बनती है, कई बार हम यह भी कहते हैं कि किसी भी क्रिया की प्रतिक्रिया भी होती, तो जो कर्म है एक कर्म जो हमने किया वो अब आद में अन्य कई कर्मों की टिस्टभूमी भी तैयार करता है और उसके साथ साथ दूसरे के द्वारा जो कर्म किया जा रहा है उसके रूप में कुछ नए कर्म भी लेकर सामने लाता है और फिर उसके बाद में फिर आप प्रतिक्रिया करते हैं तो एक जो और इसमें एक मुख्य बात है वह ये है कि आप ऐसे कर्म न करें जो प्रतिक्रिया पूंड हों जिनकी प्रतिक्रिया होता है सकारात्मक कर्म करें तो उनकी सकारात्मक प्रतिक्रिया होगी वो तो अच्छा है लेकिन ऐसे कर्म जैसे माली जी किसी पर नाराज होना किसी को ऐसी बात कहना जिससे इसको ठेस लगे और फिर कल को वो भी कुछ ऐसा कर्म करे जिससे आपको ठेस लगे फिर उसके बाद में फिर आपको ऐसा कर्म किजिए जिससे फिर उसको ठेस लगे तो यह है एक स्रिंखला फिर चलती रहेगी क्रिया की प्रत्क्रिया होती रहेगी आप प्रत्क्रिया नकारात्मक हो एसे कर्मना करें तो अब यहाँ पर हम लोग यह समझना चाह रहे हैं कि कर्मियोग का दर्शन है क्या कर्मियोग का जो मूल मंतब्वे है वह ये है कि हम कर्म के जाल से छुटकारा पाना चाहते हैं किस से छुटकारा पाना चाहते हैं कर्म के जाल से कर्म के जाल से छुटकारा क्यों पाना चाहते हैं क्योंकि कर्मियोग की अनुसार ह हमारे जितनी दुख होते हैं, हमारे जो भी जीवन में दुख है, उसका मूल कारण क्या है? उसका मूल कारण है कर्म, तो अगर हम कर्म से उबर जाए, है न, तो दुख समाप्त हो सकता है. अब इसका मतलब यह नहीं है कि कर्म करना ही छोड़ दें है ना क्योंकि बहुत सारे कर्मों की संभावना आपके जीवन में मौजूद है जिसको आपने अगर महां भारत के विसे में सुना होगा या भगवान स्रीकिष्ण का प्रसंग सुना होगा तो उसमें ये बात आती है बगवान स्रीकिष्ण कहते हैं अर्जुन से कि तुम बिना कर्म किये तो रही नहीं सकते कर्म तो तुमें करना ही पड़ेगा वो तुम्हारा सुभाव है इससे तुम भाग नहीं सकते लेकिन अगर हम थोड़ा और गहराई में जाएं और जो कर्मियोग का दर्शन है उसको अगर हम समझें तो उसकी फिलास्फी वहाँ जो गीता है वहाँ पूरी तरीके से सपस्ट करती हैं और आप देखिए मैंने कहना हूं कि उस कर्म का उधारा देना आउशक है या नहीं आउशक है यह मेरा कहने कर देजा लेकिन उसकी फिलास्फी उस गीता से इस्पस्ट होती है और उसे ये पता चलता है कि कर्म के विवित प्रकार होते है और कर्म में कर्म को करने में आनासक्ती का बहुत मात्तोपूर्ण उसकी भूमिका होती है जिसमें कि युद्ध जैसा कर्म भी अगर है और उसको अनासक्ति पुर्वक किया जाए तो आभी आपको मुक्ति दायक हो सकता है उसके भी परिणाम अच्छे हो सकते हैं और उससे भी आपको योग की प्राप्ति हो सकते है जो मुख्य बात यहां यह है जिस तरीके से उन्हों ने अनासक्ति को रेखांकित करने का प्रयास किया है वो बड़ा मूल बात है और देखिए इसलिए शायद कर्म योग पर जब भी बात होती है है ना चाहे विवे कर्मन जी को बात करनी हो चाहे गांगी जी को बात करनी हो चाहे लोकमानितिलग जी को कहना हो तो गीता को बिना बीच में लाए या मारस अरबिंदों को कुछ कहना हो और देना इस विज़े में बिना गीता को लाए आप कर्मियों की बात पूरी नहीं होती मैं नहीं कह रहा हूं कि उसको जसका आथस सही माना जाया हो सकता है mythology में भी है ना जिसने भी वागरंत लिखा उसकी एक कल्पना हो और उसने यहाँ एक आतिवादी उधारण गंभीर कर्म का उधारण दे करके कर्मियोग को बताना चाहाऊ कर्मियोग के स्बस्ट करना चाहाऊ ऐसा भी संभव हो सुनता है यहाँ जो मुख्य बात है वहाँ मुख्य बात यह है कि हमें यह सबजना चाहिए कि हम कर्म की द्रिष्टी से योग को देख सकते हैं कर्म को अपना करके और कर्म को छोड़ करके भी क्योंकि कर्म को अपनाना और कर्म को छोड़ना कर्मियोग में यह दोनों बते हैं एक तरीक कर्म को अपनाना यहां किस रूप में है कर्म को अपनाना इस रूप में है कि जो भी कर्म आप कर रहे हैं उस में उसको पूरी तलीनता पुरवक कर रहे हैं पूरी थनमयता पुरवक कर रहे हैं तो आपका ध्यान वहीं है जहां जो कर्म आप कर रहे हैं आप जब सेवा कारे कर रहे हैं जब आप जालू लगा रहे हैं तो पूरी तल्लिंता पुर्वक जालू आप लगा रहे हैं आप बातें कर रहे हैं क्लास में हैं पूरी तल्लिंता पुर्वक आप वहाँ है अब इसके लिए जबर्दस्ती नहीं किया जासता है कि हम कहें कि हम क्लास में ही रहेंगे औ और अगर यह सोचें के कई बार तो मन आपका आचा अदक में कहेगा आप प्लाजम नहीं हो आप उसावित करना जुरू कर देखा है ना तो उसमें यह स्थिति होती है उसके लिए एक तरीका है कि जो भी कर्म है उसके लिए आपका प्रेम हो लफ फार योर वर्ट तो जब होता है है ना तो निश्काम कर्मियों जाता है हलांकि निश्काम कर्मियों की कई स्रेणियां है इसकाम कर्मियों की दो परिभाशाय मुख्य रूप में एक तो आप फल की इच्छा नहीं रखते हैं दूसरी बात जो भी कर्म आप करते हैं वो कर्तब्य के भाव से करते हैं क मेरी पत्नी है मेरे अमुख है मेरे अमुख है अगर ये भाव मेरे अंदर रहता है तो फिर वह कर्म योग नहीं हुआ क्योंकि उसमें मोह है वह आसकती के कारण हो रहा है उसमें मुझे एक विशेश तरह के फल की इच्छा है है ना बाकी ठीक है कई बार ग्यान योगी भी कर्म योगी बनते हैं जैसे भगवान बुद्ध तो भगवान बुद्ध मूलता ग्यान योगी थे है ना लेकिन फिर बाद में पूरी तरीके से पूरी तरीके में लोग ग्यान योगी भी थे ही वो उच्छे वस्तक पुराथी कर चुके थे लेकिन कर्मियोगी भी थे दिन रात लगातार उपदेश देते रहना कहीं किसी का सायोग करवा रहे हैं कहीं किसी गाउं में जा रहे हैं